हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के IIT JEE और NEET चैनल पे। जी हाँ, आज हम बात करेंगे हमारे practice questions Part 1 की। देखो भाई, चैप्टर हमारा वो जो थ्योरी वाला पार्ट था वो हमने कंप्लीट कर लिया है ना, डीपीपीज हमने कंप्लीट कर ली, सब कुछ आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल है। अब जैसा मैंने वादा किया था कि आपको मैं पूरे चैप्टर पे बेस्ड अलग-अलग सवाल कराऊंगा, सो that आपको एक थॉट क्लियर होगा कैसे सवाल इस चैप्टर में पूछे जाते हैं। बेटा <clears throat> practice questions का Part 1 थोड़ा इजी लेवल का होगा, पार्ट 2 थोड़ा और टफ लेवल करेंगे, पार्ट 3 को और ज्यादा टफ करेंगे अपन, ठीक है। तो बिल्कुल जीरो से हीरो बनाने की प्रोसेस चल रही है यहाँ पे। तो सबसे पहले बिल्कुल बेसिक से लेवल के सवाल देखेंगे कैसे सवाल आते हैं, फिर अगला सेशन जो होगा उसमें थोड़ा और लेवल को इंक्रीज करेंगे, फिर उसके बाद और लेवल को इंक्रीज करके एडवांस तक लेके चलेंगे इसको, ठीक है। चलिए भाई, तो जो लोग मुझे नहीं जानते, मेरा नाम आशीष कपिलेश, पिछले 6 सालों से मैं जेई एस्पिरेंट्स को पढ़ा रहा हूं और ये जो मेरा एक्सपीरियंस है ये आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा अगर आप मेरी ये सारी बातें फॉलो करते हुए चलोगे। जो चीजें मैं यहाँ पे आपको टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन दे रहा हूं उनको जरूर लिखो, है ना, अपने नोट्स खुद बनाना जरूरी है। अपार्ट फ्रॉम this जो आपको डीपीपीज मिलती है उनको जरूर सॉल्व कीजिए, वो इंपॉर्टेंट है। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट आता है डीपीपी के तो उसका वीडियो सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड कराता रहता हूं, तो वो वीडियो सॉल्यूशन का यूज आप कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम this, जैसा कि चैप्टर वाइज में एमसीक्यूज यानी कि जैसे प्रैक्टिस क्वेश्चन जो है हमारे, ये जो मैं आपको करा रहा हूं, मैं चाहता हूं आप लोग खुद से करें इसको सॉल्व, ठीक है। ये नहीं कि सर आपने क्वेश्चन पढ़ दिया, समझा दिया, अब आपका वेट कर रहे हैं, जब आप सॉल्व करोगे तो ही करेंगे। खुद से करोगे तो ही फायदा मिलेगा बेटा। फिजिक्स में न्यूमेरिकल तो ऐसे हैं, जितना खुद से ट्राई करोगे उतना बेनिफिशियल रहेगा आप लोगों के लिए। पहले अटेम्प्ट में हो सकता है आप गलत कर दो, कोई बात नहीं, चल देगा, गलती चलेगी, लेकिन अभी गलती कर लो जितनी करनी है, मेन एग्जाम में कोई गलती नहीं करेंगे हम लोग, ठीक है। यस, अपार्ट फ्रॉम this आपको पीवाईक्यूज, इसके बाद practice questions के बाद मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराऊंगा, वो भी हमें साथ साथ सॉल्व करने हैं। उसके अलावा डाउट सॉल्विंग सेशंस और ये सारी चीजें मैं आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड कराता रहूंगा। तो ये सारी चीजें मैं यहाँ पे आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड कराऊंगा, तो इसकी बिल्कुल भी चिंता मत करो, बस आप इन चीजों को फॉलो करो ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए, है ना। तो ये सारी चीजें अगर आप प्रॉपरली सॉल्व करते हो चल रहे हो, यानी ये फिफ्थ पॉइंट तक अगर आपने सारी चीजें प्रॉपरली कर ली तो आपका सिलेक्शन 100% है, कोई नहीं रोकेगा आपके सिलेक्शन को, ये मैं गारंटी देता हूं, ठीक है। तो बस ये है कि इतने से पार्ट से चिपके हुए चलो, पढ़ाई करते रहो, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है। पढ़े आगे, करें शुरू, पेन पेपर है ना तुम्हारे पास क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, ओके। पहला सवाल हमसे बोलते हैं मार्क the wrong statement, जो गलत स्टेटमेंट है उसको मार्क करेंगे। तो नथिंग is, पहला ऑप्शन क्या बोलते हैं, nothing is in the state of absolute rest और स्टेट ऑफ एब्सोल्यूट मोशन। सही बात बोली इसने, कोई भी एब्सोल्यूट रेस्ट और एब्सोल्यूट मोशन में नहीं होता है, क्योंकि हम जानते हैं रेस्ट एंड मोशन जो है मेरे बच्चे वो रिलेटिव है। हम ये बात जानते हैं कि रेस्ट एंड मोशन जो होता है वो रिलेटिव होता है, कोई भी एब्सोल्यूट रेस्ट और एब्सोल्यूट मोशन में नहीं होता है। तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है मेरे बच्चे, लेकिन हमें कौन सा बताना है, हमें बताना है गलत वाला स्टेटमेंट। और पहला स्टेटमेंट बहुत सही बात बोली उसने, तो हम ये वाले स्टेटमेंट को कंसीडर नहीं करेंगे, क्योंकि हमें तो वो चाहिए जो गलत स्टेटमेंट हो।
अगला क्वेश्चन कहता है magnitude of displacement is always equal to the distance travelled. Always है, हमेशा magnitude of displacement always equal to the magnitude of the distance है, ये बात ऐसी हमेशा तो नहीं होता sir. Only in 1D motion it is possible, only in 1D motion मेरे बच्चे, सिर्फ और सिर्फ वन डायमेंशन मोशन में ही ये बात होती है, अदरवाइज ये बात वैलिड नहीं होगी। तो ये बोलता है ऑलवेज, बहुत गलत बात बोली है इसने, ये बहुत गलत बात बोल दी है उसने, तो यहाँ पे ये बात हमारी गलत हो जाएगी। तो क्या मैं इस पे टिक लगा दूँ? ठीक है। Magnitude of displacement can never be greater than that of the distance, बहुत सही बात बोली है, लेकिन मैं इसको कंसीडर नहीं करूँगा क्योंकि मुझे गलत स्टेटमेंट बताना था। Magnitude of the displacement may be equal to the distance travelled, ये बहुत सही बात बोली है इसने, लेकिन मैं इसको कंसीडर नहीं करूँगा क्योंकि मुझे गलत स्टेटमेंट देना था। तो हमारा B is the correct one, है ना, सिंपल सा सवाल। चलो भाई लिख लो इसको, लेकिन अभी क्या, चलिए बढ़े आगे। अगला सवाल, a ball is thrown vertically with initial velocity of 30 metre per second. What will be its position vector at time 5 seconds, taking origin as the point of projection, vertically up as the positive y and horizontal as the x-axis? उन्होंने क्या बोला कि भाई जो y axis है यहाँ पे आप तो वर्टिकल को y axis पे ले लेना, हॉरिजॉन्टल को x axis पे ले लेना, और यहाँ पे बॉल को जो प्रोजेक्ट कर रहे हैं आप लोग फ्रॉम द ओरिजिन, हम्म, बॉल को आप कंसीडर करेंगे एज द ओरिजिन से ऊपर की तरफ प्रोजेक्ट किया। Initial velocity we know better, it is 30 metre per second. जब भी बॉल को ऊपर की तरफ फेंकते हो under the effect of gravity वो चलती है, तो y में जो एक्सेलरेशन आ रहा है वो g के बराबर हो जाएगा जो कि नीचे की तरफ लग रहा है। और 5 सेकंड के बाद आपको बताना है what are the position of this ball. बड़ा बड़ा सिंपल सा फंडा हो गया, यूज इक्वेशन यूज कर देंगे s equals to U T plus half A T square वाला। डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है मेरे बच्चे, y में हो रहा है डिस्प्लेसमेंट, तो y इक्वल्स टू 30 इंटू कितने टाइम के बाद, 5 के बाद, माइनस का हाफ जी टी स्क्वायर। पता है ना तुम्हें g नीचे की तरफ लग रहा है, जो भी बेटा ऊपर की तरफ था उसने बोल दिया उसको पॉजिटिव लेंगे, जो भी ऊपर की तरफ था देखो vertically up as a positive y, और डाउनवर्ड वाले को बेटा माइनस का y ले लेंगे हम लोग, ठीक है। यहाँ पे भी वही काम, प्लस का x, उधर की तरफ माइनस का x आ जाएगा। अब हमने इसको फर्दर यहाँ पे सॉल्व किया तो y का जो वैल्यू आ रहा है बेटा ये तो फाइव थ्री फिफ्टीन होते हैं, और माइनस का वन बाई टू इंटू जी का वैल्यू टेन हो जाएगा, और टाइम की जगह पच्चीस कर देते बेटा, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है ना, सो y की वैल्यू बन जाएगी बेटा वन फिफ्टी माइनस का one twenty five, I think y की वैल्यू पच्चीस आ रही है, ठीक है, तो twenty five metre is the displacement. तो कोऑर्डिनेट क्या बनेंगे बेटा उसके, मान लो फाइव सेकंड्स के बाद बॉल अगर यहां पहुँचती है तो इसका जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है वो y हुआ है, तो इसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएँगे zero comma y and can be written as zero comma twenty five. This is the position बेटा।
समझ आती है बातें, कोई टफ नहीं है। मैंने बोला ना आज का लेक्चर बड़ा इजी सा होगा, क्योंकि पहले लेवल के क्वेश्चन है, ठीक है, लेवल वन के क्वेश्चन है तो इजी ही होंगे, है ना। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर आते हैं। A truck traveling due to north at 20 meter per second turns east and travels at the same speed. The change in its velocity is the change in its velocities. बेटा यहाँ पे फिर से हम वही काम करने वाले हैं, क्या करते हैं, एक्स एक्सेस वाई एक्सेस बनाते हैं, लेकिन इस बार उसके साथ उसकी डायरेक्शंस भी डाल देते हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ठीक है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ करके हमने किया। ट्रक ट्रैवल कर रहा था due to north at 20 metre per second. बेटा वो ट्रक जो है नॉर्थ की तरफ जा रहा था 20 मीटर पर सेकंड से, तो this is the velocity 20 metre per second से नॉर्थ की तरफ जा रहा था। फिर वो ईस्ट की तरफ मुड़ गया और अब इधर चलने लगा with the same speed of 20 metre per second. तो what will be the change in velocity? बेटा यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी की बात करूँ so it will be a 20 J cap. अगर मैं फाइनल वेलोसिटी की बात करूँ मेरे बच्चे तो it will be a 20 I cap. है ये कैसे किया सर? अरे मेरे बच्चे इधर आई कैप वाली डायरेक्शन आती है, इधर माइनस का आई कैप डायरेक्शन आती है, इधर जे कैप आती है और इधर माइनस का जे कैप वाली डायरेक्शन आती है। आती है कि नहीं आती है? आती है कि नहीं आती? बिल्कुल आती है सर। सो you we सब पता है अपन को, बढ़िया तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो देखो वी पता है, यू पता है, कितने टाइम के बाद इसने स्पीड को चेंज किया है आ, पता नहीं सर। तो उसने तो मांगा नहीं, उसने चेंज इन इट्स वेलोसिटी मांगा है। तो चेंज निकालते हैं, change in velocity is equals to final velocity minus initial velocity. So 20 I cap minus का 20 जे कैप। मेरे बच्चे this is your change in velocity. जरा मैं इसका मैग्नीट्यूड निकालूं, इसका मैग्नीट्यूड निकालोगे it comes out be 20 under root of 2, लिख के ले लो, यही आएगा। भरोसा तो कर लिया करो मेरे पे कभी और नहीं करते हो। <laughs> अच्छा what about this direction sir, ये साउथ ईस्ट नॉर्थ ईस्ट कैसे बताएँगे? बड़ा बट बड़ा सिंपल सा फंड है इसको सॉल्व करने का। आप देख रहे हो यहाँ पे, इसको देखो, आई कैप जो है बेटा वो पॉजिटिव वाला है, पॉजिटिव आई कैप मतलब ईस्ट है, है ना। जे कैप जो है वो नेगेटिव वाला आ रहा है, नेगेटिव जे कैप मतलब कहां होता है बेटा, साउथ में होता है। तो डायरेक्शन जो है ईस्ट और साउथ के बीच में कहीं बनेगी, डायरेक्शन जो बनेगी वो ईस्ट और साउथ के बीच बनेगी। तो साउथ ईस्ट वाला ऑप्शन दिख रहा है ट्वेंटी रूट टू के साथ, साउथ ईस्ट वाला ये रहा सर, खत्म का। अच्छा साउथ ईस्ट क्यों लिखा? साउथ ईस्ट का मतलब एंगल 45 डिग्री होना चाहिए। बिल्कुल मेरे बच्चे यहाँ पे this will be the change in velocity, this will be the change in velocity making an angle of 45 degree from this. 45 degree कैसे आया? Tan theta is equals to y component upon x component. Tan theta equals to y component divided by x component किया, और मेरे बच्चे y component आप देखोगे तो 20 है और x component देखोगे तो वो भी 20 है, एंड आंसर वन आएगा। Tan theta 1 मानने को थीटा 45 डिग्री होता है। ईस्ट और साउथ के बीच में 45 डिग्री के एंगल पे चेंज इन वेलोसिटी आएगा, south east, this is the final answer.
लिख लिया सभी ने? समझते हो बात को? आगे बढ़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। The displacement of a particle depends on the time t according to the following relation s equals to 1 by 3 t cube. बेटा ये रिलेशन दे दिया है 1 by 3 t cube minus का t square. बेटा ये रिलेशन दे दिया है the velocity and the displacement of the particle at the instant when its acceleration is zero. तो आपको वेलोसिटी बतानी है और डिस्प्लेसमेंट बतानी है उस टाइम पे जब एक्सेलरेशन जीरो होता है। तो पहली चीज मैं वो टाइम निकालता हूं जब एक्सेलरेशन जीरो हो रहा था। मैं वो टाइम निकालूंगा जब एक्सेलरेशन जीरो होगा, है ना। We have to find the time when a equals to zero. तो क्या टाइम था जब एक्सेलरेशन जीरो हुआ, उसके लिए मुझे एक काम करना पड़ेगा। मैंने क्या इसका डिफरेंशिएशन, भैया यहाँ पे ds by ds by dt is the velocity, दोनों तरफ डिफरेंशिएशन किया तो वेलोसिटी मिला, it is one by three t cube का डिफरेंशिएशन थ्री टी स्क्वायर होता है माइनस का टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू टी होता है। तो वेलोसिटी हो जाएगी बेटा टी स्क्वायर माइनस का टू टी, वेलोसिटी हो जाएगी टी स्क्वायर माइनस का टू टी। इस वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन फिर से समय के साथ कर दिया जाए तो आपको एक्सेलरेशन मिल जाता है and it will be equals to nothing but two t minus का टू। टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू टी होता है, टू कांस्टेंट था बेटा, टी का डिफरेंशिएशन वन हो जाता है। उसने मुझे बोला है आप वो टाइम निकालिए जब एक्सेलरेशन जीरो था, तो मैंने बोला एक्सेलरेशन को जीरो कर देते हैं। सो टू टी माइनस का टू जीरो हो जाएगा बेटा, तो इससे टी का वैल्यू हो जाएगा वन सेकेंड्स, यानी कि t equals to one seconds पे एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा। एक सेकंड पे एक्सेलरेशन जीरो, और अगर एक सेकंड पे एक्सेलरेशन जीरो है तो डिस्प्लेसमेंट उस केस में हो जाएगा one by three into one का क्यूब माइनस वन का स्क्वायर। मेरे बच्चे यहाँ पे वन बाय थ्री माइनस का वन डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा माइनस का टू बाई थ्री, ठीक है। So displacement of the particle at the instant is two by three, two by three, two by three, two by three, नहीं मैच कर रहा है, कोई बात नहीं। वेलोसिटी देख लो, वेलोसिटी देख लो तो it will be one minus का टू माइनस का वन, मैच कर रही, कोई बात नहीं कहीं पे भी। देखो आपने वो टाइम निकाला जब एक्सेलरेशन था जीरो, आपने वो टाइम निकाला बेटा जब एक्सेलरेशन था जीरो। तो देखो यहाँ पे थ्री टी स्क्वायर, थ्री से थ्री मर गया, टी स्क्वायर माइनस का टी स्क्वायर का differentiation two t. This is the velocity, this is the displacement. मेरे बच्चे वेलोसिटी का फिर से डिफरेंशिएशन किया, टी स्क्वायर का टू टी होता है और टू का डिफरेंशिएशन टू होता है, टू टी का है ना। नाउ इसको अब मैंने जीरो के बराबर किया क्योंकि मुझे वो टाइम निकालना है जब एक्सेलरेशन जीरो था, मुझे वो टाइम निकालना है जब एक्सेलरेशन जीरो था। तो एक्सेलरेशन को जीरो कराने के लिए मैंने इसको जीरो किया और टाइम निकला वन सेकंड का। बेटा यहाँ पे अब एक काम करो, ये टाइम उठा के वेलोसिटी की इस इक्वेशन में रख दो और डिस्प्लेसमेंट की इस इक्वेशन में रख दो, तो आपको डिस्प्लेसमेंट मिलता है माइनस का टू बाई थ्री, वेलोसिटी मिलती है माइनस का वन। डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी दोनों ही क्या है, वेक्टर है, माइनस का साइन चलेगा इनके साथ में।
बेटा फिजिक्स में हमारे लिए माइनस का साइन बेसिकली जो है वो डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पे अगर वेलोसिटी माइनस का वन आ रही है it means velocity की डायरेक्शन नेगेटिव है। डिस्प्लेसमेंट अगर माइनस का टू बाई थ्री आ रहा है that means displacement अभी नेगेटिव साइड हो रहा है। ये ऑप्शन कहीं पे भी मुझे नहीं नजर आ रहे हैं ना, मेरे इन ऑप्शंस में कहीं पे भी ये मुझे नजर नहीं आ रहे, तो मैं कह दूंगा कि D is the correct option, none of the above is the right one बेटा। सही है बात, कोई शक तो नहीं है इसमें किसी को। बढ़े आगे, अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल बोलता है a particle describes an angle theta in a circular path with a constant speed v. Find the change in the velocity of the particle and the average acceleration of the particle during the motion in the curve. बेटा पार्टिकल जो है P से चल रहा है, Q की तरफ जा रहा है, ठीक है। पार्टिकल जो है P से Q की तरफ जा रहा है, तो जब पार्टिकल P से Q की तरफ जा रहा था तो आपको बताना है change in velocity, also the average acceleration. बेटा एवरेज एक्सेलरेशन तभी निकाल सकते हो जब आपको चेंज इन वेलोसिटी पता होगी, ठीक है। तो सबसे पहला काम है कि हम चेंज इन वेलोसिटी निकालें। बेटा P point पे वेलोसिटी उसने बोला v1 है, Q point पे वेलोसिटी उसने बोल दिया v2 है। तो चेंज इन वेलोसिटी अगर मुझे निकालना भी होगा so it will be nothing but v2 minus का v1। हाँ सर बिल्कुल यही होगा। बेटा अगर ये वाली बातें हैं तो मुझे एक बात बताओ, जस्ट एक चीज पूछनी है, what is the angle between v1 and v2? क्योंकि अगर आप ये लिख रहे हो चेंज इन वेलोसिटी निकाल रहे हो तो ये तो वेक्टर फॉर्मेट में हो गया, चलो भाई, लेकिन उसने वहां पे देखो मैग्नीट्यूड मांगे आपसे। सो डेल्टा we का अगर मैं मैग्नीट्यूड निकालता हूं it will be under root of v one का स्क्वायर प्लस we to का square plus two v one v two cos theta. बेटा यहाँ पे एक बात को समझ लो जल्दी से कि वहां पे ये जो बातें लिखी है वो सब मैग्नीट्यूड के फॉर्म में लिखी है, v sine theta by four, two v sine theta by two, three v sine theta by two, ये सब मैग्नीट्यूड के फॉर्म में है। तो आपको भी चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड निकालना है। मैग्नीट्यूड निकालने के लिए हमें पता होना चाहिए v1 और v2 में एंगल कितना है। देखो बेटा उन्होंने हमें बड़ी अच्छी हिंट दी है, v1 v2 के बीच का एंगल थीटा दे के रखा हुआ है। अब v1 v2 के एंगल बीच का एंगल अगर थीटा होगा तो उस केस में डेल्टा v का जो मैग्नीट्यूड बनने वाला है it will be your under root of v1 और v2 बराबर है क्या बेटा? देखो तो, हम्म हाँ सर बिल्कुल, v1 और v2 का मैग्नीट्यूड बराबर होगा। बेटा यहां पे लिख लेना ऊपर, v1 और v2 का मैग्नीट्यूड जो है वो बराबर है and it will be equals to nothing but v। ठीक है, तो चेंज इन वेलोसिटी निकालने जा रहे हैं हम लोग, तो under root of v square plus v square plus two v square cos theta. अच्छा एक और चीज जो मुझे यहाँ पे जाननी थी, क्या यहाँ पे प्लस का साइन आएगा कि माइनस का साइन आएगा? खुद ही सोच के बताना, क्योंकि यहाँ पे हम लोग करते हैं v2 minus, vector subtraction है बेटा। आपको याद हो जब वो वेक्टर सब्ट्रैक्शन होता था यहां माइनस का साइन आता था, आपको याद होगा जब वहां पे वेक्टर सब्ट्रैक्शन होता था तो यहाँ पे माइनस का साइन आता था, तो हम भी क्या करेंगे, माइनस के साइन को कंसीडर करते हुए चलेंगे। बेटा ये v square plus v square two v square हो जाता है और यहाँ पे माइनस का two v square cos theta हो जाता है। मेरे बच्चे अगर आप यहाँ पे देखें तो टू we square को कॉमन ले लेंगे तो it will be your one minus का कॉस थीटा। बेटा वन माइनस का cos theta two sine square theta by two होता है। So under root of two v square into two sine square theta by two. चलिए भाई, तो ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, अंडर रूट में four v square sine square theta by two. बेटा four v square sine square theta by two, जब अंडर रूट से बाहर आएंगे कहलाएंगे two v sine theta by two, two v sine theta by two. तो this is the change in velocity का मैग्नीट्यूड। मैच कर रहा है कोई ऑप्शन? सर ये देखो two v sine theta by two वाला, हाँ एक ही ऑप्शन है, तो यही हो जाएगा अपना आंसर। समझ रहे हो बेटा? ये तो इन्होंने हमें खुद ही बता दिया ना कि देखो V2 और V1 के बीच का एंगल है जीरो, क्योंकि V2 इधर टेंजेंशियली जा रहा है, V1 इधर टेंजेंशियली जा रहा है, V2 भी इधर टेंजेंशियली जा रहा है। जब वो इधर टेंजेंशियली जाता है तो इसके बीच का जो एंगल है वो V theta ही रहता है। बाकी ऐसे इसके अलग भी प्रमाण होते हैं, अगर आप लोगों को देखना हो तो मैं आपको बता देता हूं कैसे आते हैं प्रमाण। मान लीजिए कि पार्टिकल के पास वेलोसिटी थी यहाँ पे V1, यहां पे गया पार्टिकल के पास वेलोसिटी आ गई V2, ठीक है बेटा। यहां से यहां तक जाने के लिए, यहां से यहां तक जाने के लिए थीटा एंगल उन्होंने बीच में कवर किया था। इसका प्रमाण दे रहा हूं मैं तुम लोगों को, ध्यान से देख लेना। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि सर ये ये आपको कैसे पता चला कि थीटा ही था इनके बीच का एंगल, वो थीटा ही बनता है। मान लो पार्टिकल था पहले P point पे, आज वो पहुंच गया है Q point पे। P से Q जाते टाइम पे सेंटर पे उसने जो एंगल बनाया मेरे बच्चे वो थीटा था। अब ये जो एंगल है ध्यान से देखना बेटा, वेक्टर शिफ्टिंग की बातें तो जानते ही होंगे तुम लोग। वेक्टर शिफ्टिंग क्या बोलता है कि v1 को उठा के यहां रख सकते हो, तो v1 को उठा के मैंने यहां रख दिया सीधे, v1 को उठा के मैंने सीधा यहां रख दिया, कोई शक तो नहीं है यहाँ पे। V1 का क्या किया मैंने, पैरेलल शिफ्टिंग कर दिया, तो V2 V1 के बीच का एंगल जानना है मुझे, ठीक है। ध्यान से देखना भी सभी लोग, यहां पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन में खींच रहा हूं मेरे बच्चे, ये थीटा है तो क्या ये थीटा होगा? हाँ सर बिल्कुल थीटा होगा। ये जो वेलोसिटी होती है वो टेंजेंशियल होती है, ये जो वेलोसिटी होती है वो टेंजेंशियल होती है, और अगर ये टेंजेंशियल है तो ये पूरा 90 होता है मेरे बच्चे, ये थीटा, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा बोलो, ये वाला एंगल 90 माइनस का थीटा। अब यहां पे आप देखोगे तो बेटा ये हॉरिजॉन्टल वाली जो लाइन है उसके साथ v1 velocity 90 degree का एंगल बना रही है, ये एंगल 90 माइनस का थीटा, तो ये एंगल कितना होगा, थीटा नहीं होगा क्या? सोच के देखो तुम, ये एंगल थीटा तो ये एंगल भी थीटा है ना, समझते हो ना? अरे ये ऑल्टरनेट एंगल्स है यार ये, सो अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा है। बेटा ये वेलोसिटी टेंजेंशियल होती है, टेंजेंशियल वाला पार्ट जो होता है वो रेडियस के हमेशा परपेंडिकुलर होता है। टेंजेंशियल जो है इसको कहते हैं बेटा रेडियल, इसको बोलते हैं रेडियल, और ये जो होता है ना इसको कहते हैं टेंजेंशियल। बेटा टेंजेंशियल और रेडियल हमेशा परपेंडिकुलर होती हैं। ये रेडियल डायरेक्शन है, ये टेंजेंशियल डायरेक्शन है, ये ऑलवेज परपेंडिकुलर होगी। ये रेडियल डायरेक्शन है, ये टेंजेंशियल डायरेक्शन है, ऑलवेज परपेंडिकुलर। सो अगर ये सब परपेंडिकुलर है, सो ये वाला एंगल जो बनेगा बेटा वो बनेगा 90 माइनस का थीटा, है ना, क्योंकि ये पूरा 90 था, ये थीटा, ये 90 माइनस थीटा। फिर ये v1 को देखो बेटा, तो v1 वाला जो है इसके साथ परपेंडिकुलर दिख रहा है, v1 वाला जो है इस लाइन के साथ, हॉरिजॉन्टल के साथ परपेंडिकुलर दिख रहा है, हाँ सर दिख रहा है। ये वाला पार्ट 90 माइनस थीटा, तो ये वाला पार्ट क्या थीटा नहीं होगा? तो आप देख लो बेटा क्या v1 और v2 के बीच का एंगल थीटा नहीं आ रहा है। तो जो एंगल उन्होंने सेंटर पे सबटेंड किया था, ध्यान से याद रख लेना इस बात को, P से Q जाते वक्त, P से Q की तरफ जाते टाइम पे जो एंगल सेंटर में बनाया था, दो वेलोसिटीज के बीच का एंगल वही रहने वाला है। P से Q तक जाते टाइम पे जो एंगल उन्होंने सेंटर पे बनाया था, तो दोनों वेलोसिटीज के बीच का एंगल वही रहेगा। यहां पे भी उन्होंने वही किया। देखो बेटा, P से Q जाते टाइम पे जो एंगल सेंटर पे बनाया था, दोनों वेलोसिटीज के बीच का एंगल भी वही रहता है। समझ आई बात अभी? इसीलिए हमने फिर ये सारे प्रोसेस किए थे। अब ये देखो, change in velocity two v sine theta by two आ रहा है, जो कि सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, तो ऑब्वियसली बात है दूसरा ऑप्शन आप देख लेना एक बार, है ना, दूसरे ऑप्शन को देख लेना। अच्छा एक और काम, एक्सेलरेशन निकाल लेना, क्या पता एक्सेलरेशन कुछ और आ रही हो, है ना। यहां पे उन्होंने मांगा है एक्सेलरेशन। बेटा average acceleration is your delta v by delta t. कितना टाइम लगा, टाइम निकालना पड़ेगा सर। डेल्टा वी की जगह तो लिख देता हूं two v sine theta by two, sine theta by two और अपॉन में टाइम। बेटा टाइम कितना लगेगा पी से क्यू तक आने में, हम्म पी से लेके क्यू तक आने में टाइम कितना लगेगा? ये टाइम निकालने के लिए हम लोग एक काम करते हैं मेरे बच्चे, टाइम को लिखते हैं डिस्टेंस अपॉन स्पीड। बेटा स्पीड तो कांस्टेंट है ना, कैसे पता आपको? अरे देखो यार कांस्टेंट स्पीड है। तो सर इन्होंने यहां पे v1 v2 क्या लिखा है? अरे v1 v2 velocity है, v1 v2 velocity है। वेलोसिटी अलग हो जाएगी क्योंकि डायरेक्शन अलग है, लेकिन इनके जो मैग्नीट्यूड, स्पीड की बात कर रहा हूं, स्पीड कांस्टेंट है। इसका मैग्नीट्यूड भी v आएगा, इसका मैग्नीट्यूड भी v आएगा, दोनों की स्पीड सेम है, बस डायरेक्शन चेंज होने की वजह से वेलोसिटी चेंज हो चुकी है। समझ गए बात को? हाँ अच्छा, सो डिस्टेंस कितना चले बेटा, ये वाला, ये वाला arc PQ, PQ by speed v। बेटा PQ को क्या लिखेंगे? एंगल जो होता है वो आर्क अपॉन रेडियस होता है, आर्क अपॉन रेडियस होता है बेटा। तो आर्क जो हो जाएगा वो हो जाएगा आर थीटा। तो एंगल आर्क की जगह, PQ की जगह r theta divide by v। So time की जगह आर थीटा अपॉन we करना, वी ऊपर जाएगा two v square by r theta sine theta by two बनेगा। देख लेना मैच कर रहा है, बिल्कुल मैच कर रहा है वो। ये टाइम उठा के यहां पे पुट कर दो तो आपको एक्सेलरेशन आएगा, सेम आंसर मिलेगा। ठीक है, लिख लीजिए इस क्वेश्चन को भी।
लिख लिया सभी ने? चलो भाई ये वाला पार्ट लिख लेना यार। P से Q जाते टाइम पे, P से Q जाते समय जो एंगल सेंटर पे बनाया होता है वही एंगल होता है दोनों वेलोसिटीज के बीच में। याद रख लेना, ये ट्रिक है अपने पास, है ना, ये अपने को निंजा टेक्निक है अपनी, ये ये अपनी निंजा टेक्निक है बेटा, याद रख लेना, काम आती है क्वेश्चन सॉल्विंग में। क्या बोले निंजा टेक्निक कि भाई P से Q जाते समय सेंटर पे जो एंगल बनेगा, सेंटर पे जो एंगल बनेगा वही एंगल होगा वेलोसिटीज के बीच में, दोनों वेलोसिटीज के बीच में। कौन सी दोनों वेलोसिटीज हैं? कौन सी दोनों वेलोसिटीज? सर P पे जो वेलोसिटी थी v1 और v2, तो v1 and v2 की बात कर रहे हैं यहाँ पे। किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? V1 और v2 के बीच की बात कर रहे हैं। तो याद रखना बेटा, ये अपनी निंजा टेक्निक है, क्वेश्चन सॉल्व के टाइम पे काम आती है बहुत ज्यादा। ठीक है, लिख लिया सभी ने? बढ़े आगे। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, A particle start from the rest and moving along a straight line travels 19 meter in the 10 second. The acceleration of the particle is given by. बेटा क्या बताओगे इसमें? पार्टिकल जो है स्टार्ट कर रहा है फ्रॉम द रेस्ट. बेटा अगर कोई भी पार्टिकल रेस्ट से चलना स्टार्ट करता है तो क्या उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो होती है? बिल्कुल sir, starting from the rest initial velocity zero, moving along a straight line travels the 19 metre in the 10th second. बेटा nth second का फॉर्मूला, 10th second में वो 19 मीटर चलती है और हमें पता है कि nth का फॉर्मूला, s nth का जो फॉर्मूला होता है it is given by u plus a by two into two n minus का वन। बेटा यहां से इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो टेंथ की जगह, nth की जगह टेंथ आ जाएगा, zero plus a by two, two into ten minus का वन। यहां पे सॉल्व किया बेटा, 19 is equals to a by two, twenty minus का वन। यहाँ पे 19 equals to a by two into nineteen, बेटा 19 से 19 मर जाएगा और एक्सेलरेशन बन जाएगा 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। बहुत टफ सवाल थे ना ये? हाँ सर बिल्कुल, जान निकल गई ऐसे क्वेश्चंस करने में तो हमारी। लिख लो इसको जल्दी से, लिख लिया, बढ़े आगे। ओके, अगला सवाल, a body moving with uniform acceleration describes 4 metre in third second and 12 meter in fifth second. The distance described in the next 3 seconds is. बेटा ओहो अच्छा ऐसा, बता देंगे, बता देंगे ना।
कैसे बताओगे? ना तो तुम्हें इनिशियल वेलोसिटी पता, ना तो तुम्हें एक्सेलरेशन पता, कैसे बताओगे? अरे सर अभी देखो, अभी बताते हैं। According to the given question third second में बेटा पहली बात तो एस थर्ड का formula u plus a by two, two into three minus one, u plus a by two, six minus का one, u plus five a by two. चलो भाई ये एस थर्ड हो गया है जो कि चार मीटर दे रहा था। पहली इक्वेशन है मेरे बच्चे, ये पहली इक्वेशन हो गई। फिर एस फिफ्थ की इक्वेशन लिखते हैं, S fifth is equals to u plus a by two into two into five minus का one, u plus a by two into five to ten minus का one, u plus nine by two, nine a by two आएगा बच्चों। और फिफ्थ सेकेंड में चला था वो बारह मीटर का, तो ये बारह हो जाएगा और इसको हम काम करते हैं इक्वेशन नंबर टू नाम दे देते हैं। तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है, तुम चाहो तो u से एलिमिनेट कर सकते हो, चाहो तो तुम एक काम करो टू में से वन को माइनस कर दो। जब आपने टू में से वन को माइनस किया तो आंसर कुछ इस प्रकार से मिलेगा, टू माइनस वन बारह माइनस चार is equals to u plus nine a by two minus u minus का फाइव ए बाई टू। देखो u ने u को मार डाला, बारह में से चार जाएंगे आठ बन जाएंगे, तो आठ इज इक्वल्स टू चार ए बटा दो, फोर टू जा एट, और एक्सेलेरेशन हो जाएगा मेरे बच्चे चार मीटर पर सेकंड स्क्वायर। क्या बात है, ट्वेल्व माइनस फोर एट, बेटा nine a minus five a, नौ में से पांच जाएंगे चार बचेगा, तो nine a minus five a, four a upon में टू चल रहा था, फोर टू जा एट होता है, टू टू जा फोर होता है, एक्सेलेरेशन आ गया चार मीटर पर सेकंड स्क्वायर का। ठीक है, अब इसको हम इसमें पुट करते हैं। पुट करना आएंगे तो कौन से में पुट करें इसको, आ, पहले में पुट कर दे चलेगा, चलो आ जाओ पहले में पुट कर दे। Four equals to four equals to u plus five a by two, four equals to u plus five into four by two, two से टू टाइम्स मिल जाएगा, four is equals to u plus का टेन। यहां पे हमें मिलती है हमारी इनिशियल वेलोसिटी। ठीक है, अब उसने बोला है कि अगले तीन सेकंड में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ। पहली बात तो अभी हम कौन से टाइम पे है, किस समय पे बैठे हुए हैं ना, ये समझना जरूरी है। तो इसको समझते आओ भाई। यहाँ पे हम देखना एक चीज दिखाना चाहता हूं तुम लोगों को। यहाँ पे t इक्वल्स टू जीरो होता है, यहाँ पे t इक्वल्स टू वन होता है, t इक्वल्स टू टू होता है, t इक्वल्स टू थ्री होता है, t इक्वल्स टू फोर होता है, t इक्वल्स टू फाइव होता है। यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है। बेटा इसको कहते हैं फर्स्ट सेकंड, इसको कहते हैं सेकंड सेकंड, इसको कहते हैं थर्ड सेकंड, इसको कहते हैं फोर्थ सेकंड, इसको कहते हैं फिफ्थ सेकंड। और आपने क्वेश्चन में देखा तो आपसे फिफ्थ सेकंड की बातें की जा रही थी, आपने क्वेश्चन में देखा तो आपसे बातें की जा रही फिफ्थ सेकंड की, मतलब आप कौन से टाइम पे आ चुके हो, t equals to five seconds पे आ चुके हो आप लोग। कहां आ चुके हो आप लोग, t equals to five seconds पे आ चुके हैं हम लोग, यहां पे आ चुके हैं, है ना। तो अब अभी हम हैं t equals to five seconds पे। अगले तीन सेकंड्स में हम कहां पहुंच जाएंगे, अगले तीन सेकंड्स में हम पहुंच जाएंगे एट सेकंड पे, ये सिक्स सेवन। सो अगले तीन सेकंड्स में हम एट सेकंड पे होंगे। तो बताइए कि इन तीन सेकंड्स में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, इन तीन सेकंड्स में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, ये बताना है मुझे। ये तीन सेकंड्स में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ ये बताना है मुझे। कैसे करें इसको, दो तरीके हैं करने के, या तो तुम फाइव सेकंड्स पे वेलोसिटी निकाल लो, या तो तुम फाइव सेकंड्स पे वेलोसिटी निकाल लो, वो इनिशियल वेलोसिटी बन जाएगी s equals to ut plus half at square लगा देना, या फिर मेरे हिसाब से यहां से लेके यहां तक हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट इन फाइव सेकंड्स। पांच सेकंड में जो डिस्प्लेसमेंट है वो ये है, यहां से लेके यहां तक हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट इन एट सेकंड्स। क्योंकि मैं इनिशियल वेलोसिटी जानता हूं मेरे बच्चे, मैं इनिशियल वेलोसिटी जानता हूं, मैं एक्सेलरेशन जानता हूं, तो मैं फाइंड कर सकता हूं what is the displacement in the eight seconds, मैं जान सकता हूं what is the displacement in the five seconds. तो S eight minus S five करने से मुझे एस मिल जाएगा। बोलो हाँ कि ना, सही बात है कि नहीं? S eight minus S five, ऐसे करने से मुझे वो एस मिल जाएगा। चलिए भाई सॉल्व करते हैं एस एट को। It is given by U T plus half A T square. So यहां से इनिशियल वेलोसिटी माइनस का सिक्स, टाइम लग रहा है एट सेकेंड्स का, प्लस का हाफ, एक्सेलरेशन था चार, टाइम लग रहा है एट सेकेंड्स का, एट सिक्स फोर्टी एट माइनस का फोर्टी एट प्लस का टू इंटू सिक्सटी फोर माइनस का फोर्टी एट प्लस का वन ट्वेंटी एट, कितना होगा ये नाइनटी, आठ चार बारह, एटी है ना, एटी मीटर्स। नहीं है भरोसा क्या है, इतना तो भरोसा किया करो मेरे पे। अगली बात करेंगे फाइव सेकंड्स में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, U T plus half A T square फिर से किया हम लोगों ने। अरे बच्चे इस बार टाइम हो जाएगा फाइव सेकंड्स का, तो यहाँ पे माइनस का सिक्स इंटू फाइव प्लस का one by two into acceleration की जगह फोर और यहाँ पे फाइव का स्क्वायर, माइनस का थर्टी प्लस का two into twenty five, twenty five to fifty होता है, माइनस का थर्टी प्लस का फिफ्टी, आंसर बनता है ट्वेंटी मीटर्स का। फाइव सेकंड्स में जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है वो ट्वेंटी मीटर्स का है, एट सेकंड्स में जो डिस्प्लेसमेंट हुआ वो एटी मीटर्स का है। आपसे एस मांग रहा था, तो क्या आप फाइंड नहीं कर सकते एस की वैल्यू?
यहां साइड में लिख दूं क्या मैं s का value, s equals to S eight minus S five, eighty minus का twenty, answer will be sixty metres. तो ये आपको कहां मिलेगा, इधर सिक्सटी मीटर्स पे, ठीक है। ये आपको कहां मिल जाएगा, सिक्सटी मीटर्स पे मिल जाएगा। So this is your final answer for this. लिख लो इसको जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। लिखा सभी ने? ये भी लिख लो, हो गया, बढ़े आगे, ओके। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं। बोला गया है body start from the rest with a constant acceleration a, its velocity after n seconds is v, the displacement of the body in the last two seconds will be. बेटा क्या बोला गया है, एक बॉडी जो कि रेस्ट से चलना शुरू हो रही है, कांस्टेंट एक्सेलरेशन है, वेलोसिटी आफ्टर एन सेकंड्स जो है वो v है। सो इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, एक्सेलरेशन यहाँ पे a है, फाइनल वेलोसिटी v है, टाइम लग रहा है n seconds का। Initial velocity zero, acceleration a है, फाइनल वेलोसिटी v है, टाइम लग रहा है n seconds का। बेटा v equals to u plus a t से हमने इसको सॉल्व किया और v equals to zero plus a n, तो v equals to a n is the relation. The displacement of the body in the last two seconds, बेटा आखिरी के दो सेकंड्स में कितना डिस्प्लेसमेंट होगा। तो यहां से अगर t equals to zero से हमने शुरू किया तो यहां पे हम पहुंचे t equals to n पे, पीछे आए तो यहां पे टाइम होगा n minus का टू, n second से पीछे दो सेकंड्स, दो सेकंड्स हम पीछे आए हैं बेटा, समझ लो। यहाँ पे टाइम कितना था, जीरो था, यहाँ पे टाइम कितना था, n था, n से दो सेकंड्स पीछे n minus two, यहाँ पे इसमें बताइए कितना डिस्प्लेसमेंट होगा। तो मैंने क्या बोला कि एक काम कर लेते हैं, हम फाइंड करते हैं displacement in n seconds. It is given by zero into n plus का half a n square, so it comes out be half a n square. वो यही तो मांग रहा है, what is the displacement in the last two seconds. तो लास्ट एन सेकंड था, उससे दो सेकंड पीछे है, एन माइनस टू मिला, तो हमने एन सेकंड्स में डिस्प्लेसमेंट निकाला। ए के फॉर्मेट में कुछ नहीं आ रहा है, ए को एलिमिनेट करेंगे v by N put करके, तो half into v by n into n square, so one by two n v. It is the displacement in the n seconds. अब मैं एन माइनस टू सेकंड्स में, देखो बेटा यहां पे बड़ा सिंपल सा फंडा है, this is the displacement in n minus two seconds, यहां पे this is the displacement in the n seconds. तो आप एस एन में से एस एन माइनस टू करोगे तो आपको मिल जाएगा what is the displacement in the two seconds. तो लास्ट के टू सेकंड्स में जो डिस्प्लेसमेंट है वो निकालना है, तो यहां से एस एन माइनस टू करेंगे, given by zero n minus two plus half a n minus two का होल स्क्वायर, हाफ ए की जगह v by n, n minus two का होल स्क्वायर।
हम्म, इसको सॉल्व करें, one by two V by N into N square plus का फोर माइनस का फोर एन। चलो भाई बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार। अभी इसको इतने लिख रहने देते हैं, ठीक है, एस एन माइनस टू को, और अब इन दोनों को माइनस करते हैं बेटा, क्योंकि मुझे एस निकालना था और एस है S N minus S N minus two, ठीक है। तो एस निकालने के लिए S N minus S N minus two किया, S equals to S N, हाँ एस एन कितना आया था, you initial velocity zero है ना, हाँ बिल्कुल सर। तो half N V, half N V minus half into V by N into N square plus का फोर माइनस का four N, half N V minus का हाफ एन वी माइनस का half into four V by N plus का half into four V. Half N V से हाफ एन वी मर जाएगा, यहाँ पे बनेगा टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, माइनस का टू वी बाई एन प्लस का two V, so two V minus two V by N, so two V common ले लिया, one minus one by N, so two V N minus one by N, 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 this is the answer. समझ आ रही है बात क्या चल रहा है असल में यहाँ पे? समझ आ रहा है ना क्या हो रहा है ऐसे यहाँ पे? ठीक है, उसने क्या बोला, आखिरी के दो सेकंड्स में, लास्ट टू सेकंड्स, तो मैंने पहले सबसे आखिरी वाले टाइम पे आया। आखिरी टाइम क्या था, एन सेकंड्स का। आखिरी टाइम क्या था, एन सेकंड्स का। आखिरी से दो सेकंड पहले एन माइनस टू, यहाँ पे हमें डिस्प्लेसमेंट निकालना था। इसमें एन सेकंड्स में डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, एन माइनस टू सेकंड्स में डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, दोनों निकाले मैंने, इनको माइनस किया तो एस का वैल्यू मिला, it will be your two V minus two V by N, two V common लिया, two V one minus one by N and minus one by N, this is the answer, displacement in the last two seconds, displacement in last two seconds. लिख लीजिए इसको, हो गया ये, ये भी लिख लो, लिख लिया। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं। A stone is dropped from top of a tower and travels 24.5 meter in the last second of its journey. The height of the tower is, बेटा टावर का टोटल हाइट बताना है, तो यहाँ पे एक टावर हम बना लेते हैं। जब मैं स्टोन को ड्रॉप करता हूं that means initial velocity zero होती है आखिरी के वन सेकंड में, बेटा यही बोला उसने, इन द लास्ट सेकंड, मतलब आखिरी के एक सेकंड में जो हाइट उसने कवर की है वो 24.5 मीटर की है।
टोटल हाइट मैंने मान ली कैपिटल एच हो जाएगी। इस टोटल हाइट को कवर करने के लिए जो टाइम लगा है वो मैंने टी मान लिया। तो बेटा अगर यहाँ पे वन सेकेंड है तो बचा हुआ टाइम कितना हो जाएगा, टी माइनस वन सेकेंड्स का। बचा हुआ टाइम कितना होगा, टी माइनस वन सेकंड का। इस टी माइनस वन सेकंड्स में जो हाइट कवर की होगी वो कैपिटल एच माइनस का स्मॉल एच हो जाएगा। स्मॉल एच का वैल्यू आपको पता है 24.5 है। तो मैं नामकरण कर देता हूं, उसके हिसाब से इनको सॉल्व करूंगा। जैसे कि मैंने नाम दिया यहाँ पे पॉइंट ए, यहाँ पे पॉइंट बी और बीच में यहाँ पे नाम दे दिया पॉइंट सी। सबसे पहले ए बी पूरे रास्ते के लिए सॉल्व करता हूं मैं, ठीक है, ध्यान से देखना बेटा। ए बी के लिए सॉल्व करूंगा मैं, तो ए बी पूरा पाथ है, तो S equals to U T plus half A T square वाले इक्वेशन का इस्तेमाल किया मैंने। इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी मेरे बच्चे यहाँ पे, डिस्प्लेसमेंट जो होगा वो माइनस का एच हो जाएगा क्योंकि वो बॉडी नीचे आ रही है। बॉडी अगर नीचे आती है तो डिस्प्लेसमेंट माइनस का एच इक्वल्स टू माइनस का half G T square. Sir ये माइनस का क्यों लगाया आपने? क्योंकि भैया एक्सेलरेशन नीचे की तरफ हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट नीचे हो रहा है, एक्सेलरेशन भी नीचे हो रहा है और एक्सेलरेशन जो है वो जी के बराबर है। तो minus H equals to minus का हाफ जी टी स्क्वायर, तो यहां से एच बराबर हो जाएगा हाफ जी टी स्क्वायर के। यहां पे हमारी पहली इक्वेशन आ जाती है जिसको आप डब्बे में बंद करो, बंद कर दो। अब सॉल्व करते हैं एसी को, ए से लेके सी तक सॉल्व करते हैं पूरा, ठीक है। सो एसी वाले को सॉल्व किया मैंने मेरे बच्चे, तो एसी को जब हमने सॉल्व किया तो फिर से S equals to U T plus half A T square लगाया, लेकिन फिर से वही बात होगी कि भाई इनिशियल वेलोसिटी जीरो होने की वजह से यू टी जीरो हो गया। एस की जगह पे माइनस ऑफ एच माइनस का एच, अभी डिस्प्लेसमेंट कितना कवर किया आपने, डिस्प्लेसमेंट एसी वाले पार्ट में एच माइनस का एच इक्वल्स टू माइनस का हाफ जी। बेटा टाइम कितना लग रहा है इसमें, टी माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है। ए से लेके सी तक टाइम कितना लगा, T minus one seconds. A से लेके सी तक डिस्प्लेसमेंट हुआ एच माइनस एच, माइनस के माइनस से मर जाएगा और यहां पे एच की जगह हाफ जी टी स्क्वायर मैं लिख दूंगा, तो half G T square minus का small H equals to half G T minus one का होल स्क्वायर। हाफ जी से हाफ जी मर जाएगा, सो टी स्क्वायर, अरे है, है नहीं मार सकते यार, क्या कर रहा हूं मैं, मुझे भावनाओं बह रहा था, है? <laughs> चलिए कोई बात नहीं। एच इक्वल्स टू कितना बन जाएगा ये, कितना हो जाएगा, half G T square minus का half G T minus one का होल स्क्वायर। अब सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है, अब सॉल्व कर लेते हैं इसको। तो एच की जगह तो 24.5 पुट करेंगे, जी की जगह 10 पुट करके सॉल्व करते हैं। चलो आ जाओ अगले पेज पे। So h equals to half G T square minus का half G T minus one का होल स्क्वायर।
24.5 equals to half into G की जगह 10 पुट किया इंटू टी स्क्वायर माइनस का हाफ इंटू जी की जगह 10 पुट किया टी स्क्वायर प्लस का वन माइनस का टू टी। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। पॉइंट हटाया, अपॉन में एक जीरो आया, और एक और काम कर सकते हैं क्या, माइन मार दे इसको फाइव से, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव। यार जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट लो तो मजा आ जाएगा ना यार, जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट ले लें मजा आ जाएगा, है ना। हम्म, जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट ले लो, ज्यादा अच्छा रहेगा, चीजें आसान हो जाएगी बहुत ज्यादा। से twenty four point five equals to half into nine point eight T square minus का half into nine point eight T minus one का होल स्क्वायर। पॉइंट हटाया, अपॉन में जीरो आया, फाइव से काटो, फाइव टू ज़ा टेन होते हैं बेटा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी होते हैं और फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव होता है। सो ये हो जाएगा forty nine upon two is equals to nine point eight upon two T square minus का nine point eight upon two T minus one का होल स्क्वायर। समझ रहे हो बात को? पॉइंट हटाया, जीरो आया, पॉइंट हटाया, जीरो आया, टू से टेन टाइम्स, टेन टाइम्स मर जाएगा बेटा। फोर्टी नाइन टू ज़ा नाइनटी एट होते हैं। कैलकुलेशन कितनी आसान हो रही है अगर जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट ले लिया जाए तो। उधर बचेगा one equals to two T square by ten minus का two by ten T minus one का होल स्क्वायर। तो ये तो टेन हो जाएगा, अपॉन में टू आ जाएगा यहाँ पे, टी स्क्वायर माइनस का टी माइनस वन का whole square. So five equals to T square minus T square minus minus plus का वन माइनस का वन प्लस का टू टी। टी स्क्वायर से टी स्क्वायर मर जाएगा, फाइव इक्वल्स टू माइनस का वन प्लस का टू टी, सो फाइव प्लस का one equals to two T और six equals to two T. So time लग रहा है थ्री सेकेंड्स का। तो टाइम कितना लगेगा? तीन सेकंड लगेंगे ऊपर से नीचे गिरने में। इस टाइम में कितना हाइट कवर करेंगे हम लोग? तो h equals to half G T square. So half G का जगह 9.8 लेने के लिए बोला है, इंटू टाइम की जगह थ्री का square. So 4.9 into nine, nine four thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty, forty one, forty two, forty three, forty four. So your answer will be 44.1 metre. जो हाइट टोटल होगी वो होगी 44.1 मीटर। मैच करते हैं कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, 44.1 वाला जो है पहला ऑप्शन। ठीक है, हाँ, यहाँ पे g का वैल्यू 9.8 लेने से काम ज्यादा आसान हो रहा है ना, रादर देन अगर आप g का वैल्यू 10 ले लेते तो फिर पॉइंट्स में बातें चली जाती बहुत ज्यादा। आपने g का वैल्यू 9.8 लिया तो देखो 49 से 9.8 सारे मर जाते हैं ना, तो यहाँ पे कैलकुलेशन आसान होगी। टी आ रहा है थ्री सेकंड्स का, h equals to half G T square से हमने h निकाल लिया, it comes out be 4.9 into 9 comes out to be 44.1 meter. This is the total height of the building. समझते हैं बात को आप लोग? समझते हो ना बात को? हाँ, लिख लो फिर इसको। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है, लिख लीजिए इसको जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। लिखा सभी ने? हो गया ये भी, ये भी हो गया, बहुत बढ़िया। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं। A ball is thrown from the ground with the velocity of 80 feet per second, then the ball will be at a height of 96 feet above the ground after time. अच्छा, एक बॉल को अगर आप थ्रो करते हो ग्राउंड से with the velocity of 80 feet per second, तो बॉल 96 फीट की हाइट पे होगी अबव द ग्राउंड कितने समय के बाद? बड़ा सिंपल है, है ना। बॉल को आपने ऊपर फेंका with some speed of 80 feet per second, ball ऊपर जा रही है, ऊपर जा रही है, ऊपर जा रही है, ऊपर जा रही है, ऊपर जा रही है। पहली बात तो मुझे देखना है 96 फीट क्या ये मैक्सिमम हाइट तो नहीं हो जाएगी? H maximum U square by two G, eighty into eighty divide by two into G. अब जी का वैल्यू जो आप 9.81 लेते थे, जी का वैल्यू जो आप 9.81 लेते थे मेरे बच्चे, वो तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर में था। यहां पे आपको इसकी वैल्यू फीट में लेनी पड़ेगी, तो कैसे करोगे इसको? मीटर को फीट में कन्वर्ट करना पड़ेगा, है ना। कैसे करेंगे इसको? रिलेशन लिख लो। सो जी का वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, अप्रोक्सीमेटली मक्कारी कर लेते हैं 32 लिख देते हैं ना। तो जी को जो आप लिखते थे ना 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, मैं क्या कहता हूं थोड़ी सी मक्कारी कर लो, अप्रोक्सीमेटली 32 फीट पर सेकंड स्क्वायर लिख लेना, काम आसान हो जाएगा। थोड़ी सी मक्कारी, 32 पॉइंट समथिंग होता है, मैंने 32 लिख लिया बेटा। Eight eight sixty four, sixty four hundred, thirty two into sixty four, सौ मीटर का मैक्सिमम हाइट है बेटा ये। ये मैक्सिमम हाइट कितना अटेन करेगी? 100 मीटर का। तो बॉल 100 मीटर तक ऊपर जाती है, फिर वो नीचे आती है। तो टोटल हाइट जो है वो 100 मीटर्स का है, सॉरी 100 फीट का है। टोटल हाइट जो है वो 100 फीट का है। और ये कहां पे पूछा है? 96 फीट। 96 फीट तो यहां कहीं बनेगा। ओहो, मतलब दो बार बॉल आएगी 96 फीट पे। बॉल जो है 96 फीट पे दो बार आएगी। टोटल मैक्सिमम हाइट जो अटेन करी वो 100 फीट की है। तो एक तो जाते टाइम पे 96 फीट का हाइट अटेन करेगा, एक वापस आते टाइम पे भी 96 फीट का हाइट अटेन करेगा। मतलब ऐसे दो टाइम होंगे जहां पे बॉल 96 फीट पे होगी। ओनली 3 सेकंड्स बहुत गलत बात है, ओनली 2 सेकंड्स बहुत गलत बात है, 2 एंड 3 सेकंड्स, 1 एंड 2 सेकंड्स। आओ चेक करते हैं।
<clears throat> चेक करते हैं, कैसे चेक करें, वही सब पुरानी बातें sir, A U equals to eighty feet per second और जी का वैल्यू जो हो जाएगा वो हो जाएगा thirty two feet per second square. Apart from this जो डिस्प्लेसमेंट बोला है वो 96 फीट का बोला है, तो S equals to U T plus half A T square का यूज किया हम लोगों ने, U T plus half A T square का इस्तेमाल किया हम लोगों ने। 96 इक्वल्स टू you की जगह 80 इंटू टी माइनस का हाफ इंटू बत्तीस टी स्क्वायर, सही है। टू से 16 टाइम्स मर जाएगा, सिक्सटीन फाइव ज़ा एटी होता है, सिक्सटीन सिक्स ज़ा नाइन्टी सिक्स होते हैं, तो six equals to five T minus का टी स्क्वायर। बेटा यहाँ से इसको सॉल्व करते हैं, सो टी स्क्वायर उधर जाएगा, सो टी स्क्वायर माइनस का फाइव टी प्लस का सिक्स इक्वल्स टू जीरो। बेटा थ्री टू ज़ा सिक्स होता है और थ्री प्लस टू फाइव पे होता है, तो माइनस का थ्री टी माइनस का टू टी प्लस का six equals to zero. T minus का थ्री और यहाँ पे माइनस का टू कॉमन लिया तो टी माइनस का थ्री यहाँ पे भी, सो टी माइनस का थ्री फिर से कॉमन लिया और टी माइनस का टू फिर से कॉमन लिया एंड ये भी जीरो। नहीं आ रहा समझ, बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, कुछ भी पल्ले नहीं पड़ा भाई। एक तो जाते टाइम बॉल टू सेकंड्स पे होगी बॉल, है ना, बॉल गई ऊपर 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 ऊपर, टू सेकंड्स पे बॉल यहाँ पे थी, फिर वापस आई वापस आई वापस आई, फिर थ्री सेकंड्स पे बॉल यहाँ पे थी। यहां से तीन दो सेकंड के बाद 96 फीट पे थी और यहां से तीन सेकंड के बाद फिर से बॉल 96 पे थी। So two and three seconds are the options, correct options, बाकी हमारा गलत हो जाएगा। ठीक है, समझते हो बात को, टफ नहीं है ना, सिंपल है बहुत ज्यादा। लिख लो इसको जल्दी से, लिख लो भाई। किया नोट सभी ने, समझ आती है बातें? चलो भाई बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे अभी हम करते हैं अपना सेशन समाप्त, और, और ऐसा नहीं कि क्वेश्चंस खत्म हो गए, क्वेश्चंस अभी और भी है, तो और क्वेश्चंस मैं आपको डेफिनेटली अगले सेशन में कराऊंगा। जैसे कि मैं आपसे पहले भी वादा किया कि जो practice questions है उसके हम पार्ट्स बना लेंगे, क्योंकि देखो क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, एक लेक्चर में ये सारे क्वेश्चंस कराना पॉसिबल नहीं है। तो अब कोशिश करेंगे कि हम लोग उसको मिक्स कर लें आगे चल के, और फिर मैं कुछ टुकड़ों में आपको इन चीज़ों को एक्सप्लेन कर दूँ। ठीक है, बाकी अगर आपको लगता है वीडियो दोबारा देखनी है तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे आ सकते हो, magnet brain डॉट कॉम। उसके लिए आप क्या करेंगे, गूगल पे जाएंगे, ये, ये, ये चीज़ सर्च कर लेना, वहां पे जाके IIT JEE वाले डिपार्टमेंट में आना, तो यहाँ पे आपको मेरे लेक्चर्स मिल जाएंगे। ये आदमी अच्छा पढ़ा लेता है फिजिक्स, आप इसके लेक्चर्स देख सकते हो। ठीक है, और जैसे ही वॉच now पे क्लिक करोगे यहाँ पे पूरा पेज खुल जाएगा। इधर वाले पार्ट में आपको हमारे लेक्चर्स सारे मिल जाएंगे मेरे बच्चे। ठीक है, तो यहाँ पे सारे लेक्चर्स अभी तक जितने भी हुए सारे सीक्वेंस वाइज हमने अरेंज करके रख दिए, तो आप लोग यहाँ पे आके इसको देख सकते हो। ये सारे के लेक्चर्स जो रहेंगे आपके लिए बिल्कुल फ्री है बेटा, ऐसा कभी नहीं होगा कि दो या तीन लेक्चर्स के बाद आपसे कोई सब्सक्रिप्शन की डिमांड करे या कुछ ऐसे कुछ बोले कि भाई कूपन कोड लगा लो डिस्काउंट मिल जाएगा उससे।
तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ वेबसाइट पे मिलने वाली, तो आप ज़रूर इसको एक बार चेक चेक कर लें। अपार्ट फ्रॉम this, अगर आप लोग नए हैं चैनल पे, वो जो लाल बटन है सब्सक्राइब का, उसको ज़रूर दबा लेना, उसके बगल में जो घंटा है बजा देना, सो that आपके पास सारे नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम आ सके। बाकी अपने भाई बंधु सखा सहेली तक सेशन जरूर पहुंचा देना, उनको बोल देना कि भाई जेई की तैयारी अगर प्रॉपर तरीके से करनी है, ढंग से करनी है, तो यहाँ पे आके ज्वाइन कर ले, इधर उधर ना भटके, ठीक है। सेशन तो तुम्हें पसंद आता ही है, पर पता नहीं क्यों लाइक नहीं करते तुम लोग, तो सेशन पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना। और इतनी ही बातें हैं आज के इस अमेजिंग सेशन के लिए। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखो, पढ़ाई करते रहो, ऑल द वेरी बेस्ट.